जै गुर्दो जै भगवान कहते हैं कि गुरू क्या है? समझने की चीज़ है कि गुरू क्या है? सबसे बड़ी बात तो गुरू हमारा हर सवाल का जवाब है गुरू हमारी हर मुश्कुल की युखती है गुरू हमारा मार्व दर्शक है गुरु हमारा ज्यान का भंडार है, गुरु एक हमारा एहसास है, गुरु हमारे जीवन की आधार शिला है, गुरु हमारे जीवन में चमतकाल लाता है, गुरु भगवान का रूप है, गुरु ब्रम्हा, गुरु विश्मू, गुरु देवो महिश्रा, गुरु शाक्षा, प अपने आपको बंधन में मानता है और एक मुक्त बंधन मुश्किल दोनों में है और तो गुरु कहते हैं कि एक अपने को मुक्त मानता है और एक बंधन में मानता है तो और मुक्त दोनों में है ब्रहम सभी को होता है परंतु क्या है ब्रहम तो सभी को होता है कि गुरु बंध या मुकते जैसे एक ऊठ का बहुत ही अ सुंदर द्रस्टान थे एक ऊठ को पता है कि सो ऊठ को लेकर गया और मालिक जो था उसके पास तो अठ थे मालिक लेकर गया और सराय में वहां मालिक बोला कि हमें आपके पहले मेरे रहने की विवस्था करें सराय में गया और वहां बोला कि मेरे रहने से पहले मेरे सो उटों की विवस्था करें उसके बाद मैं यहां पर रहूँगा आपने जब देखा तो उसकी सराय का मालिक बहुत चालाग था उसने उट वाले से बोला एक मीटर रस्षी लो, एक कील लो, एक हथाओडा लो और बोला उट के सामने रस्षी खीजना, खीज कर रखना और टिकील को हथाओडे से ठोकना, फिर पैर में बांदेना, उसके बाद उट के पास जाना और खट-खट करना, इतना करने के बाद पै पहले उट के पास जाके खट-खट करना और रस्ती बांदना और फिर सब के पास खीज कर हाथ घुमाते चले जाना और जाना सबसे और पहले वाले भूरी के पहर में रस्ती बांदेना ये उट वैसे ही किया नहीं सब और अब 99 उटों के अंदर हाथ हिलाना पहले और आखिरी में रस्री बांदना और खटखट करना फिर बाकी के 98 के वुट बचे हाथ चलाना और खटखट करना ये कोई ये कोई हिलेंगे ही नहीं उसने वैसा ही किया पहले गोड़े के पास रस्री बांदी और अखट। खट किया फिर नाइन कीद्ट में केवल हाथ हिलाता चला गया और अखिरी फोड़े के पास भी हाथ खट करके हाथ हिला दिया अब फिश साध्र भोड़ों के उपर उसने उठो के उपर हाथ फेर दिया अब सारी रात खड़े रहे उट सुबा के समय जब पोला तो और सो तो खड़े थे लेकिन सो में से दो उट चलने लगे पहले वो कौल से पहला और आखिरी 98 उट वहीं खड़े थे अब उट का मालिक सोच रहा है इसकी कुछ कर तो नहीं दिया है ये भूल गए कि 98 के वल ब्रह्म से बंदेवए है या केवल हाथ की दस्षिभ माई है हाथ से बांदा बस यहीं ब्रह्म का जाल था सद्गूर इसी जाल को खोलता है कि 98 को तो उसने केवल हाथों से खोला था तो अब जो है अब यह क्या करें इसी जाल को तो सद्गूर खोलता है जब उट के मालिक ने दूसरी ओर तो उसने कहा कि जाओ वो 98 भी चल देंगे उनको भी दूसरी तरफ हाद गुमाओ तो 98 गोड़े जो बनने हुए थे उट के मालिक ने जैसे ही दूसरी तरफ हाद गुमाया उट आगे बढ़ने लगे इसी तरह यदि देखा जाए तो सद्गूर बनने हुए दिमा है पूरी बाड़ी अगर सच्चा होता है तो मैं मैं रातो रात समझ जाता हूं मेरी चीश समझ में आने लगती है जैसे की उट गेट चलने लगे उसी प्रकार अगर हमें सची रास्ता मिलती है तो हम भी उसी तरह से चलने लगते हैं हमारे साथ आख कर संसार के भेज दी जाती है अब हमारा हाथ कान लगता है जड़ा है मैं भी महता हूं मैं भी केभाता हूं और मैं जड़ा हूं जो इनी किशी के साथ जाती है और अगर इसके विपरीज जीते हैं तो अगर इसके विपरीज जीते हैं तो लेले नाम वेदंती राम नाम जबने का अधिकार हम वेदंती ही लेते हैं इसके पास क्यान है भगवान कहते हैं जिसका तन मिला है तुचने कि बात कि देवी देवता पहाडों पर ही क्यों रहते हैं विचार करना चाहिए पहाड माना गया है पहार माने उचाई जैसे जैसे हम पहारों पर उपर जाते हैं वैसे वैसे ठंड लगती है धूप भी तीखी लगती है और लगती है ऐसा लगता है जैसे हम उपर बहते जा रहे हैं हमारे विचार में भी सीतलता आने लगती है और उचे उठाई उठने पर हम आहन से चिंतर से एकग्र सच्ची समादी है जैसे जैसे उपर उठते हैं तो हम भी उचे उठने रते हैं हमारे विचार भी उपर उठने रते हैं तो लगता है चिंता एकग्रता सच्ची समादी है बिल्कुल सही है है बिल्कुल सही है माना जाए तो इस्टोरे जैसे इस्टोर रूप में हम रद्धी समान खराब समान भरते चले जाते रखते चले जाते वैसे ऐसे हम सभी गंदगी क्यों बटूरे हम अपने घर की नाली सफाई करते समय छोटी नाली बड़ी नाली में मिलाते चले जाते हैं और गंदी लिजाते हैं फिर वो नाली बहे के नाली में जाके उससे बड़ी नाली उससे बड़ी नाली फिर कहें जाके नाली में गेखती है जब कहते हैं तो यह किया कुछ नहीं प्रारप्त है लोग चुकाते हैं जब कहते हैं यह प्रारप्त है गंदी नाली का काम गंदी नाली में जाना है करते रहना है ज अगर हम किसी से लोन लेते तो हम ही चुपाते हैं जब हम ही वापस देते हैं उसी तरह से हम कहते हैं कि आपको पैसा लिया है तो हम एक पाई चुका देंगे हम समझते हैं कि हमारे बाहर का लोन लेकर पाई पाई चुकाते ही हैं उसी तरह से हम देहम चित की एकागरता सची समादी है सही है चित स्टोरिज की तरह है जब अर्दस्ती सामान रखते हैं उसी यही है कि हम अगर इज़स से आगी नहीं हमारा चित देख कर आख से शंग्रा कर लेती है, लेकिन ग्रिय से सोच सकते हैं, वो ग्रिय सताता रहता है, संग उसका सताता रहता है, सताता रहता है जैसे हम जिसके साथ रहते हैं, उसमें ममता मेरी आशीमित रहती है, मेरा फोकस रहता है, परिशान नहीं होती करती है, और परिशान नहीं करती है, और आसदा रहता है, सांती रहती है, परंद उमीद और संतुस्टी जो है, वो उमीद संतुस्टी अलग-अलग उमीद में पूरी नहीं हो कि जाजती, खुशी नहीं है, उदासी है, उमीद को कभी हम पूरा नहीं कर सकते हैं, खुशी बनी रहती हैं, पर संतुष्टी हमेशा सुख देती हैं, हमारे सरीर को, मेरी बाडी को पूरी तरह से मेरे साथ रहती है, है और हाथ नहीं फुरा शरीर डाल जाये तो जूट का जूट प्लस सच हो जाता है हम झूर को मान लेते हैं और क्या कहते हैं अपने शरीर को हम सुख देते हैं शरीर मेरा है बाड़ी मेरी है यह हाथ-पैर सब मेरे हैं अगर मेरे हैं हाथ नहीं पूरा लेकिन जब हमारा अंत होता है तो हाथ नहीं पैन नहीं मूह नहीं मेरा पुरा सरीरी डाल दिया जाता है तो ये जूट कप सब जाता जूट कपर सब उसी में चल जाता है ले लो तन में नाम का अधिकारी कीवल राम नाम का है तो भगवान कहते हैं हमारे साथ क्या जाता है कीवल राम का नाम इ पेदान्त देत, आहम देहम, तंस के साथ रहने में मम्ता होती है, उमीद के साथ रहने में संतुष्टी नहीं है, उमीद खुशी नहीं रखती है, संतुष्टी खुशी रखती है, I do you my self, I do you my self, मैं अपने जीवन में शेटिफाइड हूँ, मुझे किसी से गाइडिंग की बराबरी नहीं है, जरूरत नहीं है, सुख भी निरंतर मुझे मिल रहा है, मानो कि मैं हर्दे से संतुष्टी है, प्रभु मेरा है, मैं प्रभु का हूँ, प्रभु मेरे काबिल हैं और मुझे काबिल बनाते हैं, में आपकी अपने इस काबिल रहु आपने हमें इस काबिल बनाया है तो जो स्वभाव से संतुष्थ है उसे कोई तुखी नहीं कर सकता जब किसी मनुष्थ को उसके आधार चुकत पाहम का धक लगता है का लगता है तो पैसे हम संतुष्थ रह सकते हैं ख्याल हमें सताता रहता है कुछ होने वाला नहीं है तुम्हारे साथ अंदर नियात बैठा है और यही साथान ये एक नया रास्ता जबरदस्त बना देती है जैसे भगवान जे को बोला तुम्हारा संसार दुखी क्यों है भगवान दुखी नहीं आपने विचारों को देखो राग देश तुम्हारे अंदर है तुमने इतने बड़े ब्रामांड में कुछ लोगों को अपने अंदर इस्थान दख दिया है क्यों निश्पालन किया है आप आओ जो कुछ तन्त जो तुम करते हो मध्यम काल से यही है आत्मा अकेला क्यों कई कावानन है वो निराक्षर है निश्प क्योंकि जो लिखा हुआ होता है उसका व्यक्ति तो अंदर में भगवान विचार डाल देता है ध्यान भी नहीं रास्ता भी बना देता है इसके कारण अपने आप हमको ध्यान नहीं अपने आपको ही हम मान कर जिने लगते हैं मनुष्य के कुछ नहीं हाथ है ये तन ये तन करत बहुवा मात ये ये तन हमारा बहुत से रास्ते देखता है बनाता है बुद्धी को गुमाता है मनुष्य करने कराने से कुछ नहीं होता है भगवान करता है वही होता है देता कौन सी जगे है यहां भगवान नहीं है भक्त नहीं बिठाता है ये समर्पित आप अपने आप सब अपने आपको मन में कितना करते हो देखो सही राग ठाने वाला सही किनारा देने वाला तो इस दुनिया में केवल और केवल गुरु ही है हो सकता है अपने विचारों में तुम शमर्पाण सुखो इश्का स्रमण अच्छत है मगान निरंतर अच्छा है फिपने होट टू ब्रीथ जो तुम श्रमण करते हो सुनते हो बोलते हो क्या उसका तुम्हारे उपर कंट्रोल है तो धीरे धीरे समझ आ जाती है जब हम यह सोचते हैं देखते हैं कि जाता है कि जानकारी का क्या मतलब है है व्यास जी ने बुला गनेश जी ने लिखे इसी से गड़पत बपा मूर्या के नारा लगता है मनुष्य नकल्ची बंद है जब गनेश और कार्थकिय की शादी की बात आई तो माता पिता ने कहा जो शंशार का चक्कल लगा लेगा उसकी पहले शादी होगी ये सुन भगवान की लिला गनेश जी ने सोचा कि चूही की शवारी है भ्रमर कैसे कर सकता हूँ उन्होंने कहा मेरा संसार तो मेरे माता पिता है इन्ही की कारण तो मैं इस जगत में आया हूँ अपने माता पिता का ही चक्कर लगा लिया और भगवान के वेदान समर्ज के शब श्रवान माने उनकी शादी हो गई जब कार्थ केजी आये अपने उनके बड़ा गुश्या आया और इसकी शादी पहले हो गई मैं बड़ा हूँ ऐसे कहा गनेश माने लगे उस दिशा में उनकी शुक सब तरफ आ गया सब गनेश जी ने उनसे कहा अपने अपने घर चलो तभी हम वहां पर बुले राजा दसहत को ठीका सवाद ये अहम भीम है जब तुम अपनी रदी से चलते होगे तो गरबर जब गुरु जी की बुद्धी नहीं होगी गरबर होगी जब गुरु की बुद्धी ले लोगे तो कोई गरबरी नहीं आएगी अपने बुद्धी है तो चलतुष्टी नहीं आपाती है गुरु की बुद्धी तुम्हारा श्रमान विश्वास और जाग्रती उ कशारकल करनी बनाए जाते हैं वह प्रकटर हैं उनको देखिए उनको देखिए आज जाते हैं राम को कोई बाबा के देख लेले फिर दूसरा वची गनेज जी बोने मुझे घंभी बहुत लगता है बबनोे और मिट्टी का लेप बना करके उनके उपर लगाते जाते हैं गर्मी लगने से प्रतिमा बनती है और क्या गर्मी है उसके उपर मिट्टी का लेप लगाते गए और लेप से वो बड़ी होती गई कहीं कहीं पर हर सच्चाई आवश्य होती है पर वो सच्चाई छुपी हुई ह रही होते हैं सच्चाही हमारी नजर में नहीं आती है फिर क्या होता है जब सचाही नजर में नहीं आती है glut लगाते हैं व्याश जी और फिर फिर जब आपका कारे पूरा हो गया फिर शमुद्र में मन्थन हुआ विठाया गया धीरे धीरे लेव उतारा गया अब मनुष्य हर बात में रहे शुकू नहीं जानता और नार्में से स्विकार कर लेता सबसे पुरान तो कस गये अनुशरन मानते रहे अनुक्रमन प्रभम अनुक्रू शंकर शास इस तरे अनुशरन शास शासन में चल कर देखेंगे जब शासन में चलोगे तो तभी तप धीरे धीरे अध्यात्म के अधिकारी बन जाओगे जिना मनन भाओ से जब मेरे आंदर नेरा कार में बड़ा आनंद आता है जब अच्छा लगता है पर सत्गुर्दियो अपने गुरू को तुमारे गुरू तुमको बहुत ही अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं मनुष्ट से कितना अच्छा है वो किसी से नहीं डरता है गुरू तो बहुत अच्छा बनाने को सोचते हैं परना तो मनुष्य इतना अच्छा है कि वो किसी से डरता ही नहीं है और फिर किसी से नहीं डरता है परणाम यह होता है कि आजाता है कि धीरे-धीरे संसार में बड़ी ही अस्रंगत आ जाती है गुरू अच्छा बनाता है धी परतारी सत्तंत्त सुनाता है वो स्वतंत्र हो जाता है गुरुजी कहते हैं अरे आस तेरे भगवान जो चाहे कर सकते हैं गुरुजी कहते हैं मेरे उपर भी किसी का डंडा है मनिश कहता है गुरु से कि तुम तो बिल्कुल फ्री हो जो चाहो कर सकते हो पर तुम गुरु कहते हैं नहीं मेरे उपर भी किसी का डंडा है जिसका डंडा तुम्हारे उपर है उसी गुरु का डंडा मेरे उपर भी है मेरी उपर भी कोई है मेरी आत्मा में भी कोई है मैं भी उनको डरता हूँ जब तक उसकी मर्जी नहीं होती है मेरा पत्ता भी नहीं उलता दिल तो दिल मेरा पत्ता भी नहीं ला सकते हैं आज के समय में ससंग की सबसे